वालीवूट फिलम इंडश्ट्री में सनी देवल को अपने शानदार डायलोग डिलिवरी से भी पहचाना जाता है सनी देवल के डायलोग हिंदुस्तान में ही नहीं बलकि भारत के पडोसी देशों में भी पसंद किये जाते हैं हमारा पडोसी सनी देवल को कुछ खास पसंद नहीं करता पर लेकिन सनी देवल के मूँ से लगातार उसके खिलाफ जवरदस डायलोग निकले हैं जो की लगातार सोशल मीडिया पर और अलग-अलग प्लेट फ्रोमों पर वाइरल होते रहते हैं पर ऐसा भी नहीं है कि सनी देवल के सभी डायलोग पाकिस्तान में पसंद नहीं किये जाते हैं कुछ ऐसे भी फिल्में हैं जहां पर सनी देवल के डायलोग काफी ज़्यादा पसंद किये जाते हैं पाकिस्तान में भी आईए इस वीडियो के माध्यम से आपको आगे बताते हैं कि पाकिस्तान में कौन सी फिल्मों के डायलोग ज़्यादा पसंद किये जाते हैं सनी देवल के फिल्म बेताब से अपने फिल्मी करियर की शुरुवात करने वाले सनी देवल को फिल्म इंडेश्ट्री का दिगज कलाकार भी माना जाता है उन्होंने अपने फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक सूपर हिट फिल्में दी हैं सनी देवल फिलम जगत में अपने जवर्दस डायलोग डिलिवरी से भी पहचाने जाते हैं सनी देवल के फैंस को उनके बोले गए डायलोग आज भी काफी ज़ादा पसंद है और वो लगातार इसका इस्तमाल भी करते रहते हैं सनी देवल ने कई फिलमों में बहुत ही शानदार डायलोग बोले हैं फिलम गदर में पले गए उनके डायलोग हिंदुस्तान जिंदाबाद था हिंदुस्तान जिंदाबाद है और हमेशा रहेगा प्रसास से बचने की हैसियत नहीं है गोली चलाने की बात करते हैं फिल्म दामनी का मश्यूर डायलोग यह धाई किलो का हाथ है जब यह पढ़ता है तो आदमी उड़ता नहीं उड़ जाता है फिल्म घातक में बोला गया उनका डायलोग, सातों के सातों को सात मारूंगा, एक सात मारूंगा, इन जैसे तमाम सनी देवल के बोले गए डायलोग फैंस को खूब पसंद आते हैं, ऐसे ही कुछ डायलोग जो सनी देवल ने बोले हैं, वो आज भी पाकिस्तान में काफी अभी सनी देवल की अपकमिंग मूवी चूप का डायलोग चूप और बास्टट काफी जादा मशूर हो रहा है, जिसमें सनी देवल लगा तार चीकते हुए बास्टट कहते हुए नजर आते हैं, सनी देवल की डायलोग डिलिवरी को लेकर आपकी क्या राय है, लिग भेज लोगा जायलोग झालोग तो